Hello students, welcome back to the channel. तो friends, I hope Jethalal and Bhide के एग्जांपल से प्रीवियस वीडियो में आप लोग समझ गए होंगे कि चेक की डेफिनेशन क्या होती है, उसमें कौन सी पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं, essential features and bill of exchange versus cheque, इतना आप समझ गए होंगे। आज के इस वीडियो में बात करते हैं एक इंटरेस्टिंग टॉपिक की, that is crossing of cheque and its types. तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं, crossing of cheque. तो फ्रेंड्स, crossing से आपको क्या लगता है कि चेक के ऊपर कुछ इस तरह का क्रॉस का निशान बना रहेगा? नहीं, इस तरह से क्या है, पैरेलल लाइंस ड्रॉ करी गई होती हैं। अब क्वेश्चन ये है कि क्या ये लाइंस सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट साइड पर ही ड्रॉ करी जाती हैं? तो सपोज करो फ्रेंड्स, ये एक चेक है, ठीक है। यूजुअली हम लोग देखते हैं कि इधर इधर क्या है, टू लाइंस ड्रॉ करी जाती है, लेकिन कहते हैं जो एक्ट है ना, नेगोशिएबल जो एक्ट है, उसमें ऐसा कहीं मेंशन नहीं करा गया कि आपको सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट साइड पर ही ड्रॉ करनी है लाइंस। आप इधर भी ड्रॉ कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली क्या है, इधर ही लेफ्ट साइड पर ही ड्रॉ करी जाती है, ठीक है। तो समझ में आया क्रॉस चेक कौन सा हुआ, जिसमें टू पैरेलल लाइंस ड्रॉ करी जाती हैं। तो फिर ओपन चेक कौन सा हुआ? सिंपल है, जिसमें ये टू लाइंस ड्रॉ नहीं करी जाती। तो इन दोनों चेक्स का एक डिफरेंस समझ गए कि ओपन चेक में पैरेलल लाइंस ड्रॉ नहीं करते। अब इन दोनों चेक्स का एक मेजर डिफरेंस क्या है, एग्जाम्पल से सुनिए। सपोज करो ये मेरी फ्रेंड है, ठीक है, इसने ना मेरे को पंद्रह हजार रुपये का चेक दिया। अब वो चेक लेके मान लो मैं एसबीआई बैंक में गई, मैंने वो चेक बैंक में प्रेजेंट करा और बोला कि मेरे को पैसा दे दीजिए, तो क्या बैंक के काउंटर पर मेरे को कैश मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा, क्योंकि वो क्या है, वो ओपन चेक है। हाँ, लेकिन मेरी फ्रेंड ने अगर मेरे को क्रॉस चेक दिया होता, मतलब उस चेक पे लाइंस लगी रहती, तो क्या मेरे को काउंटर पे कैश मिलना था बताइए? बिल्कुल भी नहीं। तो यही इनका मेजर डिफरेंस है फ्रेंड्स कि ओपन चेक पे क्या है, आप काउंटर पे जाके कैश ले सकते हो, लेकिन जो क्रॉस चेक होता है वहां पर आपको कैश नहीं मिलता, आपको अकाउंट में ही क्या है, पैसा ट्रांसफर होगा। तो ये डिफरेंस इन दोनों का याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जो ओपन चेक है उसकी टाइप्स कितनी होती हैं। ओपन चेक की टू टाइप्स होती हैं, एक बेयरर और एक होती है ऑर्डर चेक, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं बेयरर चेक की। तो चलिए हमारे एग्जाम्पल्स का सिलसिला शुरू करें।
तो सपोज करो ये क्या है, एक चेक है, ये बेयरर चेक है, ठीक है। तो यहाँ पर पे का नेम, और मैं पूरा चेक नहीं ड्रॉ कर रही, सिर्फ समझाने के लिए थोड़ा सा, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा होगा, और बेयरर, ठीक है। तो सपोज करिए ये कौन है, मिस्टर अमन है। कौन है फ्रेंड्स? मिस्टर अमन है। ये कौन है? ये मिस्टर राज है, ठीक है। मिस्टर राज ने अमन को चेक दिया पच्चीस हजार का, मतलब अमन कौन हुआ? पेई हुआ। तो यहाँ पर किसका नाम आएगा? मिस्टर अमन का। अब ये अमन जी मान लो एसबीआई बैंक में गए, ये चेक इन्होंने वहां पे प्रेजेंट करा, तो क्या इनको पैसा मिलेगा? काउंटर पर ही मिल जाएगा क्योंकि ये ओपन चेक है। दूसरा, ये पेई है, ये तो खुद ही पेई है, इनको तो पैसा मिल ही जाएगा। लेकिन सपोज करिए ये जो मिस्टर अमन है इनकी तबीयत ठीक नहीं है और पैसा इनको अर्जेंट चाहिए। इन्होंने अपने बेटे पिंकू, पिंकू को बेला, बोला बेटा एक काम करो, तुम ये चेक लेके जाओ और पैसा लेके आओ। क्या, क्या बैंक वाले पिंकू को पैसा दे देंगे? भाई पही तो मिस्टर अमन है, चेक लेके जा रहा है पिंकू, तो क्या पिंकू को पैसा मिल जाएगा? बिल्कुल मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि पिंकू होल्डर है उस चेक का, पिंकू के हाथ में है वो चेक। यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ तो पेई को पैसा मिलेगा और बेयरर, या बेयरर मतलब जो उस चेक का होल्डर है, जिसके हाथ में वो चेक है, उसको भी पैसा मिल जाएगा। तो फ्रेंड सोचने वाली बात है, मिस्टर अमन ने अपनी जगह पिंकू को भेजा, पिंकू होल्डर था। अगर बैंक वालों पिंकू को पैसा दे सकते हैं तो सोचो अगर यही कैश इस चोर के हाथों में लग जाए तो क्या चोर को पैसा मिल जाएगा? बिल्कुल मिल जाएगा, क्योंकि वो होल्डर है चेक का। तो यही इस बेयरर चेक का ड्रॉबैक है कि जिसके हाथ में वो चेक आ गया वो पैसा ले लिया उसने और भाग गया। ठीक है, ये था हमारा बेयरर चेक। अब बात करते हैं ऑर्डर चेक की। तो ऑर्डर चेक पे क्या होगा, पेई होगा, पेई का नेम होगा, एंड यहाँ पर जो और बेयरर लिखा हुआ है ना, इसके ऊपर कट, कट कर देंगे। क्या कर देंगे? कट कर देंगे। या तो इस बेयरर को कट कर देंगे या फिर यहाँ पर क्या लिखा रहेगा, बेयरर की जगह और ऑर्डर लिखा होगा। अब फिर से इसी एग्जाम्पल पे वापस आ जाओ। मिस्टर राज ने मिस्टर अमन को पच्चीस हजार रुपए का चेक दिया, तो पेई कौन हुए? मिस्टर, अ, वो हुए अमन, ये मिस्टर अमन जी पेई हुए। ठीक है, मिस्टर अमन जी गए, चेक प्रेजेंट करा, बैंक वालों ने इनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया पैसा। अब यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा क्योंकि ये ऑर्डर चेक है, तो बैंक वालों ने इनके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया। सेकंड सिनेरियो क्या था हमारा, मिस्टर अमन जी की तबीयत खराब हुई, इन्होंने अपने बेटे पिंकू को भेजा बैंक में चेक लेके। चेक बैंक वालों ने क्या करा, इसके हाथ में नहीं पैसा पकड़ाया, वो गया, कहता ये लीजिए चेक। तो बैंक वालों ने देखा पेई मिस्टर अमन है, बैंक वालों ने क्या करा, अमन के अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर दिया। पिंकू देखता ही रह गया ये क्या हो गया। तो बैंक वाले बोले ठीक है आपने भले चेक दिया लेकिन पेई तो अमन है ना, हमने कर दिया उनके ना अकाउंट में ट्रांसफर पैसा। तो इसलिए ऑर्डर चेक बेयरर चेक के कंपैरेटिवली सेफ है, ठीक है। ये तो था पेई, मतलब समझ गया अब इतना कि सिर्फ और सिर्फ पेई को ही पैसा मिलेगा, ठीक है, होल्डर कोई भी हो बस पेई के अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। तो फिर ये और ऑर्डर क्या है भाई अब? और ऑर्डर का मतलब है सपोज करिए मिस्टर अमन ने किसी मिस्टर सी को ये चेक ट्रांसफर कर दिया होता, अगर एंड्रोस कर दिया, चेक के पीछे ये लिख दिया कि मैंने मिस्टर सी को एंड्रोस कर दिया है, तो और ऑर्डर मतलब या तो पेई को पैसा मिलेगा या फिर जिसके नाम पे वो चेक एंड्रोस कर दिया गया है उसको पैसा मिलेगा। समझ में आया आपको बेयरर चेक और ऑर्डर चेक का डिफरेंस? तो चलिए अब बात करते हैं crossing cheque की। तो फ्रेंड्स crossing cheque में आप ये तो समझ गए भाई इसके ऊपर कोई ऐसा क्रॉस का निशान नहीं लगा रहता है ना, टू पैरेलल लाइंस होंगी। लेकिन ये टू पैरेलल लाइंस ड्रॉ क्यों करते हैं? ये एक तरह से चेक ड्रॉ करने वाला ना बैंक को इंस्ट्रक्शन दे रहा है, सुन लो बैंक जी, ये जो चेक जो भी अमाउंट है सिर्फ और सिर्फ पेई के अकाउंट में ही ट्रांसफर किया जाए, ठीक है। दूसरा, कैश जो है आपने वो काउंटर पर नहीं देना, ये ना हो कोई भी चोर डकैती आया पैसा लेके भागा, नहीं। इन शॉर्ट ये ना प्रोटेक्शन के लिए ही ये क्रॉस चेक यूज किया जाता है, ठीक है, क्योंकि जो एक्चुअल पे है, जो एक्चुअल बेनिफिशरी है, ताकि सिर्फ और सिर्फ पैसा उसी को ही मिले। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं Types ofcrossing की। लेकिन एक बात फिर से मैं बोल रही हूँ, याद रखना कि crossing cheque में पैसा सिर्फ और सिर्फ क्या है, अकाउंट में ही ट्रांसफर होगा, काउंटर पे कैश नहीं मिलेगा। एक बात और, ये जो टू लाइंस लगी है क्या ये सिर्फ खाली ही रहती है, इसमें कुछ लिखा भी होता है? तो हाँ फ्रेंड्स, ये ऐसे ब्लैंक भी हो सकती हैं, इसमें ये भी लिखा हो सकता है and company, and company abbreviation में लिखा हो सकता है, not negotiable लिखा रह सकता है, किसी बैंक का नेम लिखा हो सकता है, ठीक है। वो हम जब टाइप समझेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कब क्या लिखा होता है, ठीक। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं General crossing की। सपोज करो ये कौन है, मिस्टर राज, ये कौन है, मिस्टर अमन। राज का जो बैंक अकाउंट है वो एसबीआई में है, तो मतलब उसके पास चेकबुक किसकी हुई, एसबीआई की हुई, तो मतलब वो चेक किसका ड्रॉ करेगा, एसबीआई का। ये तो आप जानते हो ना कि चेक किसी बैंक पे ही, आप स्पेसिफाइड बैंक पे ही ड्रॉ करते हो, तो उसने एसबीआई का चेक ड्रॉ करा। पैसा देना किसको है, अमन को। पे कौन है, अमन है।
अब एसबीआई का इसने चेक दे दिया अमन को, राइट। अमन का अकाउंट भी मान लो एसबीआई में ही है, तो इसने वो चेक, ये चेक जो है अपने बैंक में प्रेजेंट करा, बैंक वालों ने सारी वेरिफिकेशन करने के बाद क्या करा, इसको पैसा दे दिया। सिंपल है। लेकिन इसको पैसा काउंटर पर नहीं मिलेगा, कहाँ मिलेगा, इसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि यहाँ पर तो जो इसका बैंक था वही इसका बैंक था, ठीक है, लेकिन फ्रेंड्स मान लो इसका अमन का जो अकाउंट है वो पीएनबी में है, वो पीएनबी में है, पंजाब नेशनल बैंक में है, तो, तो क्या होगा, एसबीआई ने क्या करा, एसबीआई ने सॉरी इसने एसबीआई का बैंक बन, चेक बनाया, इसने इसको दिया, ये अपने बैंक में, तो इसका अकाउंट क्योंकि पीएनबी में है तो ये तो भाई अपने बैंक में प्रेजेंट करेगा, इसने पीएनबी में वो चेक प्रेजेंट कर दिया। अब पीएनबी वाले क्या करेंगे, वो चेक क्लियरिंग हाउस में देंगे। आपको पता है ना कि क्लियरिंग हाउस को आरबीआई मैनेज करता है, ठीक है। तो क्लियरिंग हाउस से होते हुए वो चेक कहाँ गया, एसबीआई में गया। अब एसबीआई वाले क्या करेंगे, सारी वेरिफिकेशन करेंगे, सारी वेरिफिकेशन करेंगे कि सिग्नेचर वगैरह ठीक है, और एसबीआई वाले क्या करेंगे, पीएनबी को वो पैसा दे देंगे पच्चीस हज़ार, और पीएनबी वाले क्या करेंगे, वो पैसा इसके अमाउंट में क्रेडिट कर देंगे। समझ में आ गया General crossing कैसे होती हैं, ठीक है। तो General crossing में यही पॉइंट याद रखने हैं कि अगर सबसे पहला पॉइंट क्या है, पैसा काउंटर पे नहीं मिलेगा। सेकंड, आपको अकाउंट में ही ट्रांसफ़र किया जाएगा। थर्ड, अगर आपका अकाउंट पे का अकाउंट किसी और बैंक में भी है तो भी कोई बात नहीं, तो भी उसको क्या है, पैसा उसके अकाउंट में मिल जाएगा। नंबर फोर, अगर ये अमन फर्दर किसी मिस्टर सी को ट्रांसफ़र करना चाहता है चेक, तो General crossing में ये फर्दर क्या है, एंड्रोस भी किसी को चेक कर सकता है। तो ये थे General crossing. अब बात करते हैं हम लोग special crossing की। तो फ्रेंड्स special crossing में पता क्या होगा, सपोज करिए ये जो मिस्टर राज है, ये कौन है, मिस्टर राज है, ठीक है। इन्होंने मिस्टर अमन को क्या देना है, पच्चीस हजार रुपये का चेक दिया है इन्होंने मिस्टर अमन को। अब इनका अकाउंट कहाँ था, एसबीआई में, ठीक है। तो इन्होंने चेक कौन सा ड्रॉ करा, एसबीआई का ड्रॉ करा। इन्होंने पता क्या कर दिया, इसमें लिख दिया साथ में बैंक का नाम। मैंने बताया था ना कि इस क्रॉस लाइंस में किसी बैंक का नाम भी लिखा हो सकता है, तो इन्होंने H D F C bank लिख दिया। क्या लिख दिया, H D F C bank. अब अमन का जो अकाउंट है वो पीएनबी में है, तो अमन ये चेक लेके गया पीएनबी में, इसने अपने बैंक में प्रेजेंट कर दिया।
पीएनबी ने क्या करा, क्लियरिंग हाउस से होते हुए, क्लियरिंग हाउस से होते हुए वो जब एसबीआई के पास गया चेक, एसबीआई ने जब करी वेरिफिकेशन, तो वेरिफिकेशन उनमें उन्होंने क्या देखा कि यहाँ पर तो स्पेशल इंस्ट्रक्शन मिली गई हुई है कि सिर्फ और सिर्फ एचडीएफसी से ही पैसा ले सकते हैं। तो इन्होंने, इस बैंक वालों ने क्या करा, इसका ये जो चेक था इसको रिजेक्ट कर डाला, क्योंकि ये special crossing थी। तो अमन ने पूछा भाई बैंक वालों आपने क्यों ये रिजेक्ट क्यों कर दिया चेक? तो वो बोले क्योंकि आपका जो चेक है वो special crossing है, उसमें तो स्पेशली मेंशन्ड है एचडीएफसी, तो इसीलिए कहते हैं अगर तो आपका एचडीएफसी में अकाउंट है तो आपको एचडीएफसी से पैसा मिल जाएगा। लेकिन अमन कहता मेरा तो एचडीएफसी में कोई अकाउंट ही नहीं है। तो बैंक वाले बोले क्योंकि यहाँ पे ये स्पेशल चेक है, यहाँ पे लिखा हुआ है एचडीएफसी, तो अगर आपको पैसा लेना है, आप चाहते हो तो आप एचडीएफसी में क्या है अकाउंट ओपन कर। तो क्या समझे आप कि special crossing में जिस बैंक का, जिस स्पेसिफाइड बैंक का नाम मेंशन करा गया होता है उसी बैंक से ही पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफर होगा। अगर तो अकाउंट है पैसा मिल जाएगा, अगर अकाउंट नहीं है तो ओपन करवाइए, ओपन नहीं करवाना तो फिर चेक को टाटा बाय बोलिए, क्योंकि वो चेक आपके लिए यूजलेस है। ठीक है, special crossing समझ में आ गया। तो बात करते हैं डबल crossing की, डबल डबल crossing फ्रेंड्स। तो देखिए ये कौन है भाई, बोलो? राज है। राज ने बच्चे से आकर चेक किसको दिया? मिस्टर अमन को दिया। ठीक है, अब हम इतना तो लर्न हो ही गया, बोलो मेरे पीछे पीछे। इसका अकाउंट कहाँ है? एसबीआई में है। इसका कहाँ है? पीएनबी में अकाउंट है। अब सुनो, एक गड़बड़ करी गई है राज की तरफ से। क्या गड़बड़? एसबीआई का चेक ड्रॉ कर दिया इसने, एक crossing यहाँ कर दी, क्या लिख दिया इसने? एसबीआई लिख दिया। इतना बेवकूफ है राज, एक तो crossing करे करी, फिर एक crossing मानो इसने यहाँ कर दी, यहाँ पे लिख दिया एचडीएफसी, दो दो crossing, डबल crossing. तो अब क्या हुआ, ये तो चेक लेके आ गया, पीएनबी में गया अपने बैंक अकाउंट में, पीएनबी वालों ने क्लियरिंग हाउस से होते हुए जब चेक गया एसबीआई में, जब एसबीआई ने करी वेरिफिकेशन, कहते ये क्या है, एसबीआई को देना है, एचडीएफसी दो दो, यार ये क्या है, ये क्या घोटाला, ये क्या किया हुआ है। तो उन्होंने क्या करा, मना कर दिया, रिफ्यूज कर दिया, हम नहीं पेमेंट देंगे। अमन कहता क्यों, मेरे को पेमेंट क्यों नहीं मिलेगी? तो बैंक वाले बोले बेटा ये डबल crossing क्या करी हुई है, ये क्या है, ये गलत है, ये चेक की वैलिड नहीं माना जाएगा, यहाँ पे डबल डबल crossing की गई है, कोई एक बैंक का नाम मेंशन होता तो तो बात बनती, ये डबल डबल crossing क्यों करवा के ले आए? तो उन्होंने कहा ये चेक वैलिड ही नहीं है, पेमेंट नहीं मिलेगी।
समझे? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि कहानी में ट्विस्ट ना आए? अब यहाँ पर भी एक ट्विस्ट है, क्योंकि आपको पता है हर एक बात पे कोई ना कोई एक्सेप्शन हमेशा रहती है, तो यहाँ पर भी एक्सेप्शन है। हमने समझा डबल क्रॉसिंग है तो वो चेक वैलिड नहीं माना जाता, पेमेंट नहीं मिलती, लेकिन एक ऐसा भी केस है जहाँ पर पैसा मिल जाता है। अब हम वो समझते हैं। तो सेक्शन 127 क्या बोलता है, कहते हैं राज ने ना इसको अमन को पच्चीस हजार का चेक देना था, है ना। इसने डबल क्रॉसिंग में पीएनबी लिखा है, क्या लिखा है, पंजाब नेशनल बैंक लिखा है। इसने, इस राज ने कोई गड़बड़ नहीं करी भाई, इसने एक ही क्रॉसिंग करी है, एक ही बैंक का नाम लिखा है बस। देखो इसने अब कोई डबल क्रॉसिंग नहीं करी। तो डबल क्रॉसिंग किसने करी, सुनो। अब ये गया, इसने जब इसको चेक दिया तो ये अमन गया अपने पीएनबी बैंक में चेक प्रेजेंट करा, लेकिन, लेकिन ये जो पीएनबी वाले, देखो हम सिर्फ एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एज्यूम, ये सिर्फ एग्जाम्पल है। लेकिन ये पीएनबी वाले ना, मान लो इन्होंने ना ये जो कलेक्शन का जो काम है इसके लिए एक फर्दर सब्सिडरी बैंक रखा हुआ है, दो भी खुद कर लो काम ना, एक फर्दर सब्सिडरी बैंक रखा हुआ है, एक कोई एक्स वाई जेड बैंक है, ठीक है, कोई एक्स वाई जेड बैंक है, फर्दर रखा हुआ है इन्होंने सब्सिडरी बैंक, जो क्या करता है ये बैंक की सारी कलेक्शन वगैरह करता है, ठीक है। तो अब इसने, इन्होंने इसलिए पीएनबी ने पता क्या करा, पीएनबी ने खुद डबल क्रॉसिंग कर दी। एक तो राज ने करी हुई थी, दूसरे किसने कर दी, पीएनबी बैंक ने, जिसमें इसने अपने सब्सिडरी बैंक का नाम लिख दिया एक्स वाई जेड, ठीक है। अब एक्स वाई जेड वालों ने क्या करा, जब ये एसबीआई के पास चेक गया तो इन्फॉर्म कर रखा था कि भाई ये जो डबल क्रॉसिंग, ये जो डबल नेम है ये हमारा है और हम पीएनबी के लिए ही काम करते हैं, हम उन्हीं का ही सब्सिडरी है, बैंक है, ठीक है। तो इसलिए अब एसबीआई ने डबल क्रॉसिंग पे ऑब्जेक्शन नहीं करी, क्योंकि जि-, जिस बैंक की क्रॉसिंग की थी राज ने, वो जो दूसरा नाम है वो उसी का ही सब्सिडरी है और इस बैंक ने खुद ही वो लिखा है और एसबीआई को ये बात इन्फॉर्म कर दी गई है, ठीक है। तो एसबीआई ने जब सारी वेरिफिकेशन करी कि सिग्नेचर वगैरह सब कुछ ओके है, ठीक है, तो इन्होंने क्या करा, पीएनबी को दिया पैसा, पीएनबी ने अमन के अकाउंट में क्रेडिट कर दिया। तो समझ में आया। अब बात कर लेते हैं अकाउंट पे क्रॉसिंग की। तो फिर से भाई ये कौन है, राज है, ठीक है। ये कौन है, अमन है। इसने इसको पच्चीस हजार का चेक देना है, तो इसने बनाया एसबीआई का चेक, क्योंकि इसका अकाउंट कहाँ है, एसबीआई में है। इसने करी क्रॉसिंग, क्रॉसिंग में इसने क्या लिखा, इस पैरेलल लाइंस में लिख दिया अकाउंट पे, क्या लिख दिया, अकाउंट पे।
तो इसका मतलब पता क्या हुआ कि जो पैसा है वो सिर्फ और सिर्फ, मतलब सिर्फ और सिर्फ इस पेई के ही अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। कैश तो मिलना ही नहीं है, मतलब आपको पता ही है crossing में, लेकिन पैसा सिर्फ और सिर्फ इस पेई को ही मिलेगा। मैं अब ये सिर्फ और सिर्फ बार बार क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स अकाउंट पे अकाउंट, अ, cheque को आप कभी भी एंड्रोस नहीं कर सकते, याद रखना। General crossing और पेई क्रॉस, अकाउंट पेई crossing है दोनों एक जैसी, लेकिन, लेकिन डिफरेंस क्या है कि अकाउंट पेई crossing को आप कभी भी, ये जो cheque है, ठीक है, उसको कभी फर्दर किसी और को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। मतलब ये अमन किसी mister C D E F G किसी को भी ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। एक और बड़ी बात, ये जो अकाउंट पेई crossing है ये हमारे NEGOTIABLE INSTRUMENT ACT में डिफाइन नहीं करी गई है, ठीक है। ये वाली crossing NEGOTIABLE ACT में डिफाइन नहीं करी गई है, ठीक है। हाँ, बैंकिंग प्रैक्टिस में ये यूज़ होती हैं, यूजुअली यूज़ होती हैं, इसलिए आपको समझाया, अदरवाइज एक्ट में इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक। तो अकाउंट पेई crossing समझ में आया। अब बात करते हैं नॉट negotiable crossing की। चलो ऐसे ही समझा देती हूँ, सुनो। Not negotiable crossing में क्या है, ये राज क्या है, इसमें क्या लिख देगा, Not negotiable. क्या लिख देगा, Not negotiable. अच्छा, negotiable का मतलब क्या होता है, ट्रांसफर करना। यहाँ पे लिखा है not negotiable. अब कई बच्चे सोच रहे होंगे कि क्या मतलब ये cheque किसी को ट्रांसफर नहीं कर सकते, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचना, ये बात दिमाग से निकाल दो भाई, ये cheque भी ट्रांसफर होता है, ठीक है। तो फिर ये not negotiable का मतलब क्या है? अच्छा, इसको ना हम इंटरेस्टिंग एग्जांपल से करते हैं। ये राज अमन को छोड़ो, हम लोग करते हैं जेठालाल की बात, ठीक है। किसकी बात, जेठालाल की, और इसको बना दो बागा। जेठालाल की जो इलेक्ट्रॉनिक्स पे काम करता है, गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स में बागा, ठीक है। इंटरेस्टिंग एग्जांपल से समझते हैं। तो इसमें क्या है, पता क्या होता है, कहते हैं जो ट्रांसफरर होता है ना, ट्रांसफरर का टाइटल और ट्रांसफरी का टाइटल यहाँ पे सेम रहता है। कैसे, सुनो एग्जाम्पल से ध्यान से सुनना। आपको पता है जेठालाल हमेशा टोनी टीवी की बात करता रहता है सीरियल में, टोनी टीवी वालों का एलईडी ये वो है ना। तो टोनी टीवी वालों को ना जेठालाल ने ना 2 लाख रुपए की क्या करनी थी, पेमेंट करनी थी। तो इसने क्या करा, जेठालाल ने पेई का नाम नहीं लिखा, अमाउंट नहीं फिल करा, सिर्फ अपने जेठालाल के साइन कर दिए, ठीक है। सुनो, जेठालाल ने टोनी टीवी वालों को 2 लाख देने थे। किसको, टोनी टीवी वालों को।
ठीक है। तो और उसने ना तो पेई का नाम लिखा ना अमाउंट मेंशन करा, सिर्फ जेठालाल ने एक तो अपने साइन करे, दूसरा crossing में लिख दिया not negotiable crossing, not negotiable लिख दिया। अब जेठालाल को किसी काम पे कहीं बाहर जाना था, तो उसने बागा को बोला कि बागा भाई सुन, अगर टोनी टीवी वाले आए तो तुम क्या करना, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टोनी टीवी वालों का ही नाम मेंशन होना चाहिए, पेई के नाम पे तू क्या लिख दियो, टोनी टीवी लिख दियो, मतलब टोनी टीवी वाले पार्टी का नाम लिख देना। और यहाँ पर दो लाख रुपए की अमाउंट भरना, सिर्फ दो लाख की, उससे ज़्यादा की मत भरना। तो जेठालाल यहाँ पे बागा को कितने की अथॉरिटी दे रहा है कि सिर्फ टोनी टीवी वाली पार्टी का नाम और दो लाख तक की अमाउंट की अथॉरिटी, बस। अब जेठालाल तो गया काम से कहीं बाहर। अब बागा ने क्या करा, शॉप पर एक मिस्टर सी आए। शॉप पर कौन आए, एक ये मिस्टर सी आए, जिससे ना बाघा ने अपना पर्सनल लोन ले रखा था ढाई लाख का फ्रेंड्स। अब बाघा के मन में आया, वो इतना मजबूर हो गया बेचारा, कहता यार सेठ जी के साथ थोड़ी सी गद्दारी तो करनी पड़ेगी। कहता मेरे पास चेक तो है, बाद में कहता मैं सेठ जी को मना लूँगा, अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इस मिस्टर सी को ना ये चेक पे सेठ जी के साइन तो है ही हैं, एक काम करता हूँ मैं इसका मिस्टर सी का नाम लिख देता हूँ, यहाँ पे मिस्टर सी का नाम लिख देता हूँ और अमाउंट मैं ना ढाई लाख की भर देता हूँ, ठीक है। तो इसने ये चेक मिस्टर सी को दे दिया। यहाँ पे बागा ने अपनी अथॉरिटी से बढ़ के काम करा ना, अथॉरिटी नहीं थी उसको किसी और का नाम लिखने की, अथॉरिटी नहीं थी उसके पास दो लाख से ज़्यादा के अमाउंट भरने की, बट उसने ऐसा करा। तो ट्रांसफरर का टाइटल यहाँ पे क्या हो गया, डिफेक्टिव हो गया, है ना। अब ट्रांसफर ही कौन हुआ, मिस्टर सी, मिस्टर सी को मिला, इसका टाइटल भी डिफेक्टिव हो गया। मान लो अब इसको जो है वो चेक जो था इसका, जब इसने बैंक में प्रेजेंट करा तो वो बाउंस हो गया चेक। क्यों? क्योंकि जेठालाल के अकाउंट में दो लाख से ज़्यादा पैसा ही नहीं था और बागा ने ज़्यादा भर रखा था। तो अब ये मिस्टर सी को चढ़ गया गुस्सा, चेक बाउंस हो गया, मेरे को मेरा पैसा नहीं मिला, क्योंकि यहाँ पे जेठालाल के साइन थे, तो ये इसने क्या करा, जेठालाल के खिलाफ केस कर दिया। चलो जी केस ही कर डाला। अब जेठालाल को किसने बचाया, Not negotiable crossing ने। जेठालाल ने कोर्ट में ये प्रूव कर दिया कि बागा को मैंने ये चेक टोनी टीवी को देने के लिए कहा था, प्लस मैंने उसको अथॉरिटी सिर्फ दो लाख के अमाउंट भरने की दी थी, इसने एक्सीड करी है, इसने ज़्यादा ऐसे लिखी है ढाई लाख, इसने लिखी अपनी मर्जी से, अथॉरिटी अपनी अथॉरिटी के अपनी पार के खिलाफ गया ये, ठीक है। तो अब यहाँ पे इसका टाइटल भी डिफेक्टिव हो गया। अब कोर्ट क्या बोलेगी कि जेठालाल बिल्कुल भी मिस्टर सी को पैसा देने के लिए लायबल नहीं है, क्योंकि इन दोनों के टाइटल यहाँ पर क्या है, डिफेक्टिव है। तो इसलिए जो not negotiable crossing होती है ना फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिक्योर्ड होती है, ये बहुत ही प्रोटेक्टिव होती है। देखो जेठालाल को इसी ने बचा लिया।
अब यहाँ पर ऐसा भी जेठालाल कर सकता था कि यहाँ पे वो लिख देता S B I bank not negotiable. तो इसका मतलब क्या है कि अगर अगर ज़रूरी नहीं देखो घपला ही होना है, नॉट नेगोशिएबल में ऐसा भी हो सकता है कि मान लो ये मिस्टर सी की जगह यहाँ पर टोनी टीवी वाले आते और बागा यहाँ पे टोनी टीवी का अगर नाम लिख देता, यहाँ पर दो लाख लिख देता, तो टोनी टीवी को पेमेंट मिल जानी थी, उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाना था, ठीक है। और अगर यहाँ पर मान लो टोनी टीवी का नाम लिखता बागा, दो लाख की अमाउंट लिखता, और यहाँ पे जेठालाल ने स्पेशल मेंशन करा होता S B I not negotiable, और टोनी टीवी वाले पीएनबी में चले जाते पैसा लेने, तो उनको नहीं मिलना था। क्यों? क्योंकि जेठालाल ने मेंशन कर दिया स्पेसिफिक एसबीआई भी साथ में लिखा है। तो याद रखना नॉट नेगोशिएबल में क्या है कि जो ट्रांसफरर का टाइटल है वही ट्रांसफरी का टाइटल होगा। अगर तो दोनों पार्टी सही है तो ट्रांसफ़र हो जाएगा पैसा, अगर नहीं तो फिर जिसने चेक ड्रॉ करा है वो पैसा देने के लिए बिल्कुल लायबल नहीं है, ठीक है, क्योंकि टाइटल डिफेक्टिव हो गया। समझ में आया not negotiable instrument, not negotiable crossing. तो ये थी आज का हमारा टॉपिक। तो I hope आपको crossing एंड उसके सारे टाइप समझ में आ गई होगी। लेकिन फ्रेंड्स फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बड़े आराम से पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करके अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, ठीक है। एंड कोई फीडबैक हो आप वो भी दे सकते हैं। एंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए करिए एंड ऐसे और वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.